सरकार कोई भी खाने पीने की व्यवस्था ना दे रही है, सिर्फ पानी के अलावा।
और खान पीने को कुछ मिलना रहा हुआ, कुछ लोग डूब गए, भैंस भी डूब गई।
Kejriwal तो कहते हैं कि पानी दे रहे हैं फ्री में, खाना दे रहे हैं फ्री में।
तो पानी आए तो कोई डूब के मर गया यहाँ में।
बेबस और बेहाल लोग, भूखे जीने को मजबूर बच्चे, खाने और आशियाने के लिए दर दर भटकती जनता, अपनी आंखों के सामने तबाह होते देख रहे अपनी गृहस्थी, जिधर नजर दौड़ाएं केवल पानी ही पानी। ये हाल है देश की राजधानी दिल्ली का, जहां पानी सब कुछ लील लेने को तैयार है और लोग किसी तरह से खुद की जिंदगी बचाने के लिए भाग रहे हैं। पूरी दिल्ली इस वक्त जलमग्न है। यमुना का जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर है। ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं इस वक्त दिल्ली के हर कोने में ऐसी ही तस्वीरें हैं। पूरी तरीके से पूरी दिल्ली इस वक्त पानी पानी हो गई है। आपको बता दें कि ये जो तस्वीरें अभी आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपको पानी नज़र आ रहा होगा, लेकिन यहाँ पर खेती हो रही थी, यहाँ पर सब्जियाँ उगाई जा रही थी, यहाँ पर आ, किसान अपनी खेती कर रहे थे, लेकिन अब पूरी तरीके से दिल्ली जलमग्न है और हर तरफ जिधर नज़रें दौड़ाएंगे आपको केवल और केवल एक ही चीज़ नज़र आएगी, वो है पानी। इसके बाद लोग यहाँ पर परेशान हैं और लोगों को कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि हफ्ते भर हो गए दिल्ली में इस तरीके की परेशानियों को लोग झेल रहे हैं, जिसके बाद उन्हें अपना आशियाना भी बदलना पड़ा है और लोग अब दूसरी जगह पर शरण लेकर अपनी ज़िंदगी गुजर बसर कर रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से दिल्ली के हालात हैं, अगर जल्दी नहीं सुधरे तो आने वाले वक्त में परेशानियां और बढ़ेंगी। तो चलिए आपको इन तस्वीरों को दिखाने के साथ ही अब दिल्ली के लोगों का दर्द भी दिखाते हैं कि किस तरीके से वो इस वक्त परेशान हैं और विस्थापित होकर अब किस तरीके से वो जिंदगी जी रहे हैं। दिल्ली के इस हाल के बाद जनता त्राहिमाम कर रही है, लोगों को कुछ समझ नहीं आ रहा है। बस सवाल यही है कि कहां हो सरकार जिन्होंने बड़े-बड़े दावे किए थे। पिछले कई दिन से बारिश हो रही, यमुना का जलस्तर भी बढ़ा है, कितनी परेशानियां झेलनी पड़ रही हैं इस बारिश में आप लोग को? बाढ़
चार दिन हो गए पानी आते हुए, सरकार कोई भी खाने पीने की व्यवस्था ना दे रही है, सिर्फ पानी के अलावा।
हाँ, हाँ,
और नुकसान भिंडी तोरे घिया नुकसान काफ़ी हो गया।
हाँ।
और सरकार कुछ सोचना ना टेंट दे रही है ना खाना दे रही है, और पब्लिक काफ़ी परेशान है।
तो जो ये आप लोग खेती कर रहे थे यहाँ पर, सब कुछ डूब चुका है अब?
सारा सब कुछ डूब चुका है,
Kejriwal सरकार की तरफ से कोई आया?
कोई भी नहीं आया सर।
हाँ।
सरकार कोई भी कुछ ना कर रही है यहाँ पे।
कुछ भी नहीं।
नहीं जी,
और ये जो आप लोगों ने रहने की व्यवस्था की है, ये
तो अपने आप की हमने ये व्यवस्था अपने आप खुद की है हमने।
पड़ रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि सरकार की तरफ से कोई व्यवस्था नहीं मिल रही है, कितनी परेशानियां झेलनी पड़ रही है।
परेशानी तो बहुत ज़्यादा झेलनी पड़ रही है। ये जल में जो है बेचारे, इनका खाने का ना पीने का कोई वो नहीं है। Kejriwal सरकार ने तो जो बड़े बड़े जो वादे थे वो तो कुछ वो ही नहीं करा इन्होंने, ये कि भाई ये करेंगे वो करेंगे। उनका जो जुगला था वो, वो कामयाब हो गया कि जैसे कि भाई दिल्ली को हम झीलें बना देंगे, ये कर देंगे, वो वादा इनका पूरा हो रहा। बस पब्लिक को परेशान करके ये वादा पूरा कर रहे हैं।
लेकिन चलिए, इन झीलों को बनाने के चक्कर में तो सब कुछ लुट गया ना लोग।
लुट गया, यही लुटेगा जी, ये ये यही करते रहेंगे, इनका काम ही है ये झूठ बोलना है, इनका यही काम रहेगा। पब्लिक की ओर को ध्यान नहीं है, एक बार भी कोई भी इनका नेता या कोई भी यहाँ पे नहीं आया अभी तक।
नहीं मिल रही।
इस बात में कोई झूठ नहीं है, Kejriwal सरकार की तरफ से कोई भी व्यवस्था नहीं मिल रही है।
हाँ,
पहले ये होता था लैट्रिन आती थी, टेंट आते थे, अब तो औरतें भी इतनी परेशान है। सबसे बड़ी दिक्कत तो यह है, चलो कुछ भी मत दो, पर ऐसी लैट्रिन की व्यवस्था तो बहुत ज़्यादा दिक्कत है महिलाओं के लिए। पहले लैट्रिन आती थी तो कोई दिक्कत नहीं होती थी, टेंट भी लगते थे। अब आप देख रहे होगे सब अपनी अपनी व्यवस्था है, चाहे मरो जियो कुछ भी करो।
पहले की सरकारों में व्यवस्था होती थी।
हाँ जी होती थी, इतने टेंट आते थे कि लोग रहने वाले नहीं होते थे, उससे दूने तो टेंट आ जाते थे और टेंट खाली भी रहते थे, इतने टेंट आते थे।
हम्म। लेकिन Kejriwal तो कहते हैं कि हम सब कुछ फ्री में दे रहे हैं, राशन, पानी, दवाई, पढ़ाई सब कर दे रहे हैं।
वो पता नहीं किसे दे रहे होंगे, अपने किसी चाहने वालों को दे रहे होंगे जी, यहाँ कुछ नहीं है ऐसा।
हम्म। हाँ।
अब जो फेंक रहे हैं तो फेंकने दो।
परेशानियां लगातार हैं, बाढ़ से जनता परेशान है दिल्ली की। कब से आप ये अ, सामाजिक कार्य कर रहे हैं?
भाई साहब ये काम सामाजिक कार्य ये तो जब से जब मौका मिले, कोविड से, जब से कोविड में मौका मिला तब करा, अभी मौका मिला तब करा, और आगे जब भी मौका मिले करेंगे। लेकिन भगवान ना करे इनको आगे कभी ज़रूरत पड़े ऐसी हेल्प की। इन लोगों को अपने आप ही यहाँ से हमारी गवर्नमेंट को इतना चाहिए, जैसे टॉयलेट्स नहीं है, इतने परेशान हो रहे हैं ये लोग। आप ये देखो बीमारी इतनी फैल जाएगी, इनके लिए टॉयलेट्स का अरेंजमेंट कम से कम कराना चाहिए, जो गवर्नमेंट ही करा सकती है।
सरकार की तरफ से अभी तक कोई सुविधाएं नहीं मिली।
मेरे को तो दिख नहीं रहा कोई टॉयलेट, में पूरा देखा, मेरे को तो कोई टॉयलेट, टॉयलेट दिखा ही नहीं यहाँ पे। नहीं है, बस news पे आप देखो, news पे चल रहा है, यहाँ पानी आ रहा है, वहाँ आ रहा है। इनको ऑफिशियल हेल्प क्या मिल रही है आप बताओ गवर्नमेंट के, गवर्नमेंट की तरफ से? और कुछ होना हो एटलीस्ट इनको टॉयलेट्स मिलने चाहिए यहाँ पे।
आप लोग अब अपने खेतों से निकल के सड़कों पे आ गए हैं, समस्याएं ज्यादा हैं।
हाँ जी, समस्या बहुत है, बहुत परेशानी है।
हम्म।
और खान पीने को कुछ मिलना रहा हुआ, कुछ लोग डूब गए, भैंस भी डूब गई और कुछ को भैंस को लगा लिया इसमें, और खान तो कुछ नहीं मिल रहा, सब डूब गई।
खेती पूरी डूब गई? क्या क्या लगाए थे?
भिंडी ही, तोरी ही, लुबिया हो, घिया हो, ये सब फसल मारी गई।
हम्म, हम्म,
और जो खेतन की लोगों ने जमा ले ली और अब देखने तक को नहीं आए।
हम्म।
और ज़मीन ही सरकार की तो यहाँ के लोग कब्जा करे पड़े, उनने पैसा ले लिया हमसे और कहा देखने तक को नहीं आए।
अच्छा, आप लोगों ने, अ, आप लोगों से पैसा ले लिया, जमीन में आप लोग खेती कर रहे थे, वो लोग भी नहीं आए।
हाँ, मेरे देखने तक को नहीं आए।
हम्म।
और सरकारी ज़मीन थी जा
सरकार की तरफ से कोई सुविधा मिली?
नहीं मिली, कुछ कुछ नहीं मिली, कुछ सुविधा नहीं मिली।
हम्म। Kejriwal तो कहते हैं कि पानी दे रहे हैं फ्री में, खाना दे रहे हैं फ्री में।
तो पानी आए तो कोई डूब के मर गया यहाँ में, आए तो कोई जमुना में पानी डूब के मत तो रहे हैं, ऐसे तो मर रहे हैं।
हम्म।
और बकाया रहे रोड पर मर जाएंगे।
कहाँ मिल रहा वो है कुछ ना मिल रहा हुआ है।
हाँ
पानी आ रहा हूँ खाली।
हाँ, राशन भी फ्री देने की बात कर रहे हो तो Kejriwal,
हाँ कहाँ रात रात कहाँ Kejriwal Kejriwal को पेट ना भरा पब्लिक को कहाँ भरते हैं?
हाँ, उनका ही पेट नहीं भर रहा है वो तो, लेकिन कह रहे हैं कि राशन फ्री में दे रहे हैं।
हाँ का हाँ मैं संग घूम रहा है चमचने के संग घूम रहा है चमचने को पेट ना भरा है वो।
हाँ हाँ, अच्छा, उनके चमचों के ही नहीं भर रहे।
हाँ फिर हमारे को कहाँ से भरा है वो?
हम्म,
मतलब और भाई बाबा कहते लाल बत्ती है भाई भाई पार्टी आता भजी आता है।
हम्म।
और पब्लिक को रोड पर जो पर ये बाबू देखिए ना रहे कहाँ है।
इस वक्त दिल्ली जलमग्न है, लेकिन लोग अभी भी पानी के लिए परेशान हैं। किस तरीके से आप देख रहे हैं, क्योंकि जो बारिश का पानी है वो परेशानियां बढ़ा रहा है रहने के लिए, लेकिन पीने के पानी के लिए तो हर एक को ज़रूरत है। इसीलिए पीने के पानी के लिए लोग इस वक्त लाइन लगाए खड़े हुए हैं। ये थोड़ी बहुत सुविधाएं हैं जो हाल फिलहाल में मुहैया करा दी जा रही हैं, लेकिन लोगों की परेशानियां जिस तरीके से बढ़ी हैं उससे ये कहा जा सकता है कि अभी तक सरकारों की तरफ से, वो चाहे दिल्ली की Kejriwal सरकार हो या फिर बड़ी-बड़ी होर्डिंग्स लगाए हुए और भी नेता और विधायक या सांसद ये बता रहे हों कि, आ, या जो बड़ी-बड़ी होर्डिंग्स लगी हुई हैं कि हम बाढ़ पीड़ितों को भोजन वितरण करवा रहे हैं, हाल फिलहाल में तो आप ज़मीनी स्तर पर आएंगे तो आपको उतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं दिखेंगी कि सरकारों की तरफ से इतना, आ, यहाँ पर लोगों को सुविधाएं दी जा रही हैं, क्योंकि लोग खुद से ही अपनी परेशानियां, आ, हल कर रहे हैं। बहरहाल उम्मीद यही कि इन लोगों का दर्द सरकार समझे, परेशानियां इनकी कम हों और आने वाले वक्त में इन सबको अच्छी सुविधाएं, अ, मिलें। बाकी जो भी ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट होगी आप तक लगातार हम पहुंचाते रहेंगे। अभी के लिए बस इतना ही। अपने साथी उमाकांत के साथ मैं ROHIT PANDEY, मयूर विहार फेज वन।